Hello friends, Dhanashricakes Hindi में आप सबका स्वागत है। आज हम Rasamalai Cake बनाने जा रहे हैं। बहुत Tasty, डिलीशियस और बहुत यम्मी लगता है, तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। चलो तो शुरुआत करते हैं। तो यहाँ मैंने रसमलाई के लिए रसमलाई का स्पॉन्ज बना के लिया है। ये मैंने गुडरिच प्रीमिक्स से बनाया है। 200 ग्राम प्रीमिक्स लिया और रसमलाई इसेंस डालकर थोड़ा सा येलो कलर भी डाला है और इसको इसको मैंने बेक किया है। आप माइक्रोवेव या कढ़ाई में भी बेक कर सकते हो। तो यहाँ देख सकते हो मैंने एक हाफ के जी का बेस लिया है और एक स्लाइस रख के यहाँ मेरे पास ये रसमलाई है, ये रेडीमेड रसमलाई मैंने लाई है। और इस इसमें जो दूध होता है रसमलाई का दूध, वो फ्लेवर्ड दूध रहता है। तो इससे ही सोक करना है, इससे जो टेस्ट है वो बहुत बढ़ जाती है। तो ये मैंने जो दूध से सोक किया है, ये जो प्रोसेस है ये स्किप मत करना, ये बहुत इम्पोर्टेंट है। इस इससे जो स्पॉन्ज है इस इसको प्रॉपर रसमलाई की टेस्ट आ, आ जाती है। तो यहाँ मैंने जो रसमलाई थी वो क्रश किया है और केक के ऊपर डाला है और थोड़ा सा मैंने यहाँ काजू बादाम लिए हैं ये ग्रेट करके, तो इस ये भी थोड़े से डाले हैं और बाद में सेकेंड लेयर रख के वही प्रोसेस हम रिपीट करने वाले हैं। ये दूध से जो हम सोक करते हैं इससे जो स्पॉन्ज है इसकी टेस्ट दुगुना हो जाती है। ऑलरेडी इसमें हमने जो रसमलाई का एसेंस डाला था बेक करते वक्त और फिर से ये रसमलाई का दूध से हम जो सोक करते हैं इससे बहुत अच्छा लगता है, Tasty लगता है ये केक। और जो ड्राई फ्रूट्स है इससे इसको भी स्किप मत करना, जो क्रंच आता है बहुत अच्छा आता है खा, खाने में। तो फिर से थर्ड और लास्ट लेयर और बहुत अच्छा सोक करना है। सोक करने से स्पॉन्ज सॉफ्ट भी बन जाता है और मॉइस्ट भी होता है, ड्राई नहीं लगता है खाने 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 वक्त के वक्त। तो यहाँ फिर से थोड़ी सी क्रीम लेके मैंने वो भी स्प्रेड की है और जो पूरा केक है वो कवर कर रही हूँ क्रीम से। क्रीम में मैंने थोड़ा सा यहाँ कलर डाला है, येलो कलर, तो इससे प्रॉपर रसमलाई का जो केक है वो हो जाता है। ये बहुत प्रॉपर फिनिशिंग कैसे करनी है इस पे मैंने एक वीडियो बनाया है स्पेशल और उसकी Link मैंने डिस्क्रिप्शन में दी है, तो देख लेना। और यहाँ मैंने एन वन का नोज़ल लिया है और एन वन का नोज़ल लेके ये पाइपिंग बैग में मैंने डाला है और यहाँ मैंने ऑरेंज कलर लिया है और पाइपिंग बैग में दो तीन ड्रॉप ही डाले हैं सिर्फ। तो देख सकते हो यहाँ मैंने पाइपिंग बैग में डायरेक्टली डाला है, कोई भी क्रीम में ऐड नहीं किया या क्रीम में मिक्स नहीं किया है ये कलर। तो यहाँ पाइपिंग बैग में डालने के बाद शेडेड फ्लावर्स आ जाते हैं, वो बहुत अच्छा दिखता है। तो यहाँ येलो कलर ही क्रीम मैंने डाली है पाइपिंग बैग में और बाद में थोड़े से रोजेट्स हम निकालेंगे, थोड़ी सी अलग डिज़ाइन बनाएँगे आज रसमलाई के लिए। बहुत अच्छा लगता है ये केक दिखने में। तो यहाँ देख सकते हो शेडेड फ्लावर्स कैसे आते हैं, देख सकते हो ऑरेंज और येलो। तो प्रॉपर ऐसा Rasamalai Cake बन जाएगा हमारा, बहुत डिलीशियस लगता है। तो यहाँ रोजेट्स निकालने के बाद थोड़े से स्टार्स भी देना है या देख सकते हो आप अपने हिसाब से भी डेकोरेट कर सकते हो। तो देख सकते हो बहुत अच्छा हमारा जो केक है वो बन चुक, बनने वाला है। तो यहाँ रोजेट्स हम ऐसे एक साइड में निकाल रहे हैं। तो जैसे कि मैंने वीडियो में दिखाया है, प्रॉपर वैसा ही करना है। देख सकते हो बहुत अच्छा दिखते हैं shaded flowers, yellow orange colour का कॉम्बिनेशन भी अच्छा दिखता है और मैंने बॉर्डर भी बनाई है। यहाँ मेरे पास पिस्ता या कोई ड्राई फ्रूट्स है, ये मैं लगा रही हूँ या साइड साइड में यहाँ मैं ये जो ड्राई फ्रूट्स है ये लगा रही हूँ। इससे बहुत अच्छा जो केक है वो दिखता है और प्रॉपर टेस्ट भी अच्छी लगती है रसमलाई। तो ये खाने में बहुत डिलीशियस लगता है, बहुत अच्छा टेस्ट में लगता है। तो आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये हम मैंने रेडीमेड रसमलाई यूज़ की है, आप घर में भी बना सकते हो प्रॉपर रसमलाई। तो यहाँ हम संगम संगमनेर के पास रहते हो, इसलिए हमारे यहाँ जोशी स्वीट्स एक बहुत बड़ा स्वीट है, वहाँ बहुत अच्छी डिलीशियस रसमलाई मिलती है। तो आप यहाँ आसपास के हो तो ज़रूर ये रसमलाई ट्राई कीजिएगा। तो यहाँ देख सकते हो बहुत अच्छी यहाँ रसमलाई मैंने कैसे अरेंज की है वो भी देखना। तो कुछ ड्राई फ्रूट्स भी डाल रही हूँ ताकि बहुत अच्छा दिखे और रसमलाई का प्रॉपर केक जो है वो लगे। तो यहाँ हम कोई पेटल्स भी यूज़ कर सकते हो। यहाँ मेरे पास ड्राई पेटल्स है, रोज़ पेटल्स। आप यहाँ फ्रेश फ्लावर्स भी यूज़ कर सकते हो रेड रोज़ के। तो देख सकते हो हमारा केक कितना प्यारा लग रहा है, बहुत अच्छा बन चुका है। और कोई मेरे पास सेफ्रॉन या केसर है, इसे सेफ्रॉन सेफ्रॉन भी बोलते हैं, केसर भी बोलते हैं, इसके स्ट्रैंड्स हैं मेरे पास, तो ये मैं डाल रही हूँ। इसका स्मेल बहुत अच्छा आ जाता है और केक और स्वादिष्ट बन जाता है। तो देखो बहुत अच्छा ये यम्मी डिलीशियस हमारा केक बन चुका है। I hope ये केक आपको ज़रूर पसंद आएगा। पसंद आया तो एक लाइक ज़रूर करना, चैनल को Share Subscribe कीजिएगा।
बहुत अच्छा वीडियो में जल्द ही मिलेंगे। और हाँ हमारा मराठी चैनल भी है, वहाँ भी मैंने बहुत सारे केक्स अपलोड किए हैं, वो भी ज़रूर देखना। लिंक इन डिस्क्रिप्शन में दी है। तो देखेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।